एक बार फिर से जेडिस कीचन में आपका हर्दिक स्वागत है। मेरा वीडियो देखने के लिए मेरी रेसिपी को लाइक और दोस्तों में सेर करने के लिए। आपके सजेशन्स और कॉमेंट्स के लिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका शुक्रिया। आजम बनाएंगे आचारी पनीर थोड़ा सा स्वीट टेस्टी डिलिसियस और ब्यूटिफुल लुकिंग पंजाबी सबजी आचारी पनीर। तो दोस्तों सबसे पहले आचारी पनीर के लिए फ्लेवर फुल और स्पाइसी ड्राइ मसाला तयार करेंगे। तो सबसे पहले एक टेबल स्पून दनिया लेंगे कोरियन डर सीट्स बाद में आधा टेबल स्पून राय की दाल ये राय की दाल को पेन में डाल दिया। और ये एक टीस्पून जीरा क्यूमिन सिट्स उसे भी डाल दिया। जीरे के बाद में ये आधा टीस्पून मेथी के दाले। उसे भी डाल दिया। और ये पांच कस्मिरी लाल मिर्च को तोड़ कर डालेंगे। और भुन लेंगे। ड्राय रोस्ट कर लेंगे। दोस्तो दनिय जिरे की खुसबू आने तक बुनेंगे, करीब एक मिनिट तक बुनेंगे, ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, एक टीस्पून बड़ी सॉफ उसे भी डाल देंगे, देखिए हमारा मसाला बुन चुका है, अच्छी सी खुसबू आने लगी है, उसे उतार कर साइ देवी के लिए यह एक टमाटर जिसको हमने काट लिया है, आंच दस लसन की कलिया है, एक इंच जिंजर का टुकड़ा है, अधा केप्सिकम है जिसको हमने काट लिया है, एक प्यास कटा हुआ, और यह आधा टेबल स्पून टेमरिंड, इमली, इन सभी जीजों को मिक्सर ग आधा कब दही चाहिए, ये आधा कब दही को बावल में डाल दिया, और इस दही में घुना हुआ मसाला, ग्रैंड किया हुआ मसाला, फ्लेवर्फुल मसाला डालेंगे, और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, आधा टीस्पून हल्दी डालेंगे, तर्मरी और स्वादानुस अधार नमक डालेंगे, और फिर से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे, देखिए, हमारा मेरी नेशन तयार है, उसमें हम डालेंगे पनीर, जिसको हमने छोटे-छोटे पीसिस में काट लिया है, घर का बना हुआ पनीर है, उसे हम डालेंगे, दोस्तों, ये 200 ग्राम पनीर है, और ये सबजी चार लोगों के लिए है, तो पनीर को मेरी नेशन में डाल दिया, और हलके आतों से मिक्स कर लेंगे, और एक घंटे तक छोड़ देंगे मेरीनेट होने के लिए, ताकि मसालों की खुसबू और स्वाद, पनीर अच्छी तरह से एब्जोब कर ले, एक पेन मे में करीब 3 टेबल स्पून ओईल डालेंगे, और इस ओईल में और इस तेल में थोड़ी सी दाल चिनी, तीन लवंग, दो बड़ी लाइची, और ये तेजपत्ता, तेजपत्ता को भी डाल दिया, और ये थोड़ी सी जाविंत्री भी डाल देंगे, स्टार फुल को डाल कर मिला लेंगे, सोते कर लेंगे, दोस्तों इन मसालो की फ्लेवर ये मं समाज आने के बाद मसालों को हम निकाल लेंगे, और अब इस फ्लेवरफुल ओईल में टमाटर, पयास, केप्सिक्टूम, जिंगर, इमली, और गारणिक की पेस्ट डाल कर अच्छी तरसे मिला लेंगे मिक्स कर लेंगे और पकाएंगे धिमी आज पर पकाएंगे जब तक ओईल ग्रेवी से अलग नहीं हो जाता तब तक पकाएंगे देखिए दोस्तों ओईल अलग हो चुका है हमारी ग्रेवी तयार है अब उसमें हम डालेंगे पनीर जिसको हमने मेरिनेट करने के लिए रखा था उसे डाल देंगे लीजिए पनीर को डाल दिया पेन में वो धीरे धीरे बड़े प्यार से मिला लेंगे मिक्स कर लेंगे दोस्तों ये कलर ये खुसबू क्या कहूं ला जवाब है मुह में पानी आ गया थोड़ा चेक कर लेंगे खाने को टेस्ट करते रहे नमक कम खा डाल दिया फिर से मिक्स कर लेंगे देखिए ओल ग्रेवी से अलग होने लगा है दोस्तों ये सबजी जितनी खुबसूरत दिखती है स्वाद में भी ला जवाब है फिर से टेस्ट कर लेंगे चक लेंगे क्या कहूं दोस्तों बहुत बढ़ी है डिलीसियस बहुत ही अच्छी बनी है ये आचारी पनीर के सबजी है और दो मीट के बाद देखिए हमारा आचारी पनीर तैयार है आधा टीस्पून गरम मसाला भी डालेंगे और गरम मसाला के बाद में ये एक हरी मिर्च जिसको हमने बारिक बारिक काट लिया था उससे भी डालेंगे ये हरी मिर्च ज्यादा स्पाइसी नहीं है आखिर में डालेंगे दो टेबल स्पून मलाई फ्रेस क्रीम दूद की मलाई डालकर मिला लेंगे पनीर दही और मलाई हमारी ग्रेवी को रीच और स्मूध बनाएगी और हलका सा स्वीटनेस देगी एक टेबल स्पून कसूरी मेथी को हाथों से क्रस्ट करके डालेंगे और मिला लेंगे और हरे धरिये से गार्निश करेंगे और गर्मा गरम सर्व करेंगे आपकी अपनी रेशीपी आपकी अपनों के लिए आप भी बनाए ये आचारी पनीर और उसे रोटी नान या परठे के साथ गर्मा गरम सर्व करें तो दोस्तो ये आशन रेसिपी आचारी पनीर आप जरूर ट्राइ करें और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर परें आपके कोमेंट्स और सजेसंस का हमें इंतजार रहेगा अगर आपको यह रेशिपी पसंद है तो लाइक कीजिए और मेरी रेशिपी को दोस्तों में सेर करें मेरी चैनल को सब्सक्रेब करना ना भूलें आप स्वस्त रहें, मस्त रहें, तंदुरस्त रहें आपका दिन सूब हो, मंगल में हो, इसी कामना के साथ दिपावली और नए साल की धेर सारी सुबकामनाओं के साथ फिर मिलेंगे कुछ ऐसी मजदा रेशिपी के साथ तब तक मुझे आग्या दे, तन्यवाद